हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप? मैं हूं Mahi और स्वागत करती हूं मेरे channel health and beauty tips in Mahi में। आज मैं आप लोगों के साथ ये मेकअप लुक शेयर करने वाली हूं। इसको आप ग्रीन कलर की ड्रेस के साथ वेयर कर सकते हैं एंड या साड़ी के साथ, सूट के साथ, आपके पास कोई भी इस कलर की ड्रेस हो उसके साथ वेयर कर सकते हैं, या आपका कोई कलर कॉम्बिनेशन ऐसा हो उसके साथ भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और फेस्टिव सीजन की वजह से मैं बहुत सारे मेकअप ट्यूटोरियल अपलोड कर रही हूँ आजकल, आप लोग देख ही रहे हैं। और प्लीज़ मेरी वीडियोस में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया कीजिए अगर आपको कोई और कलर देखना चाहते हो तो मुझे आइडिया मिल जाता है और फिर मैं उसके ऊपर काम करती हूँ। चलिए अब बात करते हैं इस मेकअप लुक की। तो आप सूट के साथ, साड़ी के साथ कर सकते हैं इसको, और इसमें बहुत ज़्यादा, जैसे कि मेरी पहले की वीडियोस में होता है, ज़्यादा तामझाम नहीं होता है मेकअप में, एकदम सिंपल होता है और बहुत अच्छा लगता है करने के बाद में। उसी तरह से मैंने इसको भी क्रिएट किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो स्किन केयर से। स्किन केयर मैं अपना कर चुकी हूँ, सेम वही है, colorbar का रोज़ मिस्ट, बायोटिक का serum and then Vaseline as a lip balm. और उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ maybelline का प्राइमर, maybelline सुपर स्टे का प्राइमर है, बहुत ही बढ़िया है ये। एंड तीन चार बार मैं इसको यूज़ कर चुकी हूँ, मुझे ये ठीक लगा है। मेकअप को काफ़ी देर तक, मतलब फाउंडेशन को काफ़ी देर तक ये टिका के रखता है। प्राइमर का काम ही ये होता है कि फाउंडेशन को आपके फेस पर अच्छे से <laughs> चिपका करके रखे, जैसे आप कोई ग्लू लगा लेते हैं फेस पर या किसी भी चीज़ पर और उसके ऊपर उसको किसी चीज़ को चिपका देते हैं, वही काम ये प्राइमर का होता है, फाउंडेशन को चिपका के रखता है। दूसरा, आपके जो पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज़ कर देता है, ब्लर कर देता है। तो ये जो मेकअप प्राइमर है ये अच्छा है, इसको भी आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं अपना फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ, वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन है। ये फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, कवरेज बहुत अच्छी देता है ये फाउंडेशन, और दूसरा मैट फिनिश देता है ये। तो अगर आपको कवरेज अच्छी चाहिए, अफोर्डेबल फाउंडेशन चाहिए तो ये फाउंडेशन नंबर वन पे है। उसके बाद से इसको ब्लेंड करना है अच्छे से, ब्लेंड भी बहुत जल्दी हो जाता है ये। तो मैंने अपना ब्यूटी ब्लेंडर लिया है, उसको वेट कर लिया है, उसके बाद से मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी अपने फाउंडेशन को। गाइस, आप कोई भी फाउंडेशन यूज़ कर सकते हैं अपने स्किन टाइप, स्किन टोन के हिसाब से, अपने शेड के हिसाब से चूज़ करके। बस ध्यान रखिए कि आप कोई भी फाउंडेशन, जो भी फाउंडेशन आप चूज़ कीजिए, जो भी फाउंडेशन आप लगाइए, उसको आप अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। तो मैं इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करूँगी। मेरा फाउंडेशन ब्लेंड करने में टाइम बहुत लगता है क्योंकि मैं ना आराम से धीरे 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 करती हूँ। यहाँ वीडियो में फास्ट है, इसकी वजह से आपको लग रहा होगा, लेकिन मैं आराम से करती हूँ। और फाउंडेशन को जब भी ब्लेंड करना हो थोड़ा टाइम आप लीजिए, क्योंकि एक फाउंडेशन ही है जिसकी वजह से आपका जो चेहरा है, जो आपका बेस है, वो सेट करने वाला है, आगे आपके बाकी के मेकअप लुक को अच्छा बनाने वाला है, आपके चेहरे के ऊपर जितने भी दाग धब्बे हैं उनको हाइड करने वाला है, एक अच्छा सा लुक देने वाला है आपको। तो फाउंडेशन को बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है। उसके बाद से मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। ये डार्लिंग इसाबेला का कंसीलर है और ये कंसीलर भी ठीक है, तो ये कंसीलर मैं अपने अंडर आई एरिया में यूज़ करूँगी और जहाँ जहाँ मुझे दाग धब्बे हैं वहाँ वहाँ मैं इसको यूज़ करूँगी। ये काफ़ी अफोर्डेबल है और ठीक है, अच्छी क्वालिटी है इसकी। तो अपने पहले सबसे पहले मैं डार्क सर्कल्स के ऊपर और आईज़ के ऊपर इसलिए लगा रही हूँ ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, अच्छे से ब्लेंड हो जाए और मुझे आई शेडो जो लगाना है उसको ये अच्छे से अच्छा लुक दे। और अपने हाईलाइटिंग पॉइंट्स पर भी लगाऊंगी मैं थोड़ा सा, और थोड़ा सा जितने भी मुझे दाग धब्बे हैं वहाँ वहाँ भी इसको लगा करके मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। और कंसीलर को भी ध्यान रखना है आपको, कंसीलर को भी बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है। आपको जो ब्यूटी ब्लेंडर का इस्तेमाल करना है वो एकदम अच्छे से गीला होना चाहिए। गीला करने के बाद पहले उसको अच्छे से गीला कीजिए, उसके बाद से उसको आप स्क्वीज़ कर दीजिए ताकि उसका सारा पानी निकल जाए और आपका जो जितना भी आप फाउंडेशन लें या कंसीलर लें वो ब्यूटी ब्लेंडर के अंदर ना जाए बल्कि उल्टा आपके चेहरे पर आए। और हाँ, जो भी आपको मेकअप प्रोडक्ट यूज़ करने हैं सिर्फ आपको फेस पर इस्तेमाल नहीं करने हैं, साथ के साथ गर्दन पर भी इस्तेमाल करने हैं। अब मैं यहाँ कॉम्पैक्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये है इनसाइट का कॉम्पैक्ट। ये कॉम्पैक्ट भी काफ़ी अच्छा है, ये मुझे फ्री मिला था इनसाइट के परचेज़ करने पर, कुछ नायका से परचेज़ किया था मैंने। तो इनसाइट के जो ब्रांड है ना, ये मेड इन इंडिया है, आप इसके प्रोडक्ट ट्राई कर सकते हैं। इसके प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे हैं। मैंने इसका मूस फाउंडेशन ट्राई किया, लिपस्टिक ट्राई की, ये कॉम्पैक्ट ट्राई किया और भी एक दो चीज़ें ट्राई की हैं, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है ये और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। सबसे बड़ी बात तो ये है साथ में कि मेड इन इंडिया है, तो आप ज़रूर देखिए। अगर आपको मेड इन इंडिया प्रोडक्ट चाहिए तो आप ये ब्रांड ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद मैं अपना आईब्रो फिल करना स्टार्ट कर रही हूँ। पहले शेप कर लूँगी अच्छे से, उसके बाद से मैं उसको फिल करूँगी और वही सेम मेरी मिस क्लेयर की आईब्रो पेंसिल है जिसकी हेल्प से मैं इसको फिल करूँगी अच्छे से। तो आईब्रो को जब भी फिल करना है, मेरा यहाँ वीडियो फास्ट किया हुआ है, तो आईब्रो को जब भी फिल करना है उसको बहुत धीरे धीरे फिल करना है। और अगर आपको आईब्रो का ना कलर थोड़ा नेचुरल चाहिए, नेचुरल लुक चाहिए, तो ब्लैक कलर पर मत जाइए। I suggest कि आप ब्राउन कलर की आईब्रो पेंसिल चूज़ कीजिए। ब्राउन कलर की अगर आप चूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा मतलब ब्लैक ब्लैक वाली ना थोड़ी ओवर लगने लग जाती है फेस पर। उसके बाद से मैं क्या करूँगी, सेम वही डार्लिंग इसाबेला का कंसीलर लेके अपने आईब्रो के ऊपर और नीचे दोनों साइड में अच्छे से लगा लूँगी ताकि जो भी एक्स्ट्रा इधर उधर मेरा कलर हुआ हो वो क्लीन हो जाए। अगर आप, अगर हल्का सा भी कलर इधर उधर होता है और अगर आप हाथ से क्लीन करने की कोशिश करते हैं या वाइप से क्लीन करने की कोशिश करते हैं तो सोचिए फिर आपको फाउंडेशन और कंसीलर दोबारा से लगाना पड़ेगा, जो काम आप पहले कर चुके हैं। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ये हुडा ब्यूटी की एमरल्ड आई शेडो पैलेट है। I don't know मैंने ये <laughs> क्यों परचेज़ की थी और इसमें से मैं इसी को यूज़ करूँगी आज मेकअप लुक में। इसमें से मैंने ये सबसे लाइट ग्रीन कलर लिया है आई शेडो ब्रश के ऊपर और इसको मैं अपनी पूरी आईलिड पर अच्छे से स्प्रेड करूँगी। मतलब इतना क्लीन, नीट एंड क्लीन होने की ज़रूरत नहीं है इस I look को क्रिएट करने के लिए, ये अपने आप से क्लीन लगने लग जाएगा जब आप इसको कंप्लीट करोगे। देखिए मैं कैसे कैसे अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ, क्रीज लाइन के ऊपर तक लेके जा रही हूँ। इसको ऐसे ही स्प्रेड करना है अच्छे से। ये वाला कलर है, बिल्कुल लाइट ग्रीन कलर है ये। अपनी आईलिड पर अच्छे से इसको लगा लेना है। उसके बाद से इसको ब्लेंड करना है। उसके बाद से ये जो डार्क ग्रीन कलर है, ये वाला मेरी ड्रेस के साथ बिल्कुल मैच हो रहा है, उसको मैंने एक एंगुलर ब्रश में लिया है और इस तरीके से लगाऊंगी। एक मैं विंग आईलाइनर जैसे क्रिएट करते हैं ना, वैसे एक विंग क्रिएट कर दूंगी। और ये जो लाइन है ये आईब्रो के आगे नहीं जानी चाहिए, आईब्रो के अंदर तक ही रहनी चाहिए। उसके बाद से सेम कलर को ही मैं अंदर की तरफ प्लेस करूँगी और इस, इसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी। ये क्या हो जाएगा, ये एक आउटलाइन क्रिएट हो गई। अब आपको ये जो ग्रीन कलर है, सी ग्रीन कलर, इस आउटलाइन के अंदर ही फिल करना है, इसके बाहर नहीं जाना है। लेकिन थोड़ा बहुत अगर ऊपर चला जाएगा तो ठीक है, वो चलेगा, लेकिन आपकी आई आईब्रो के आगे नहीं जाना चाहिए। इस तरीके से आपको इसको फिल करना है नीचे की तरफ ड्रैग करते हुए। उसके बाद से इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है। अगर आपको स्मोकी लुक चाहिए तो आप यहीं पर इसको छोड़ सकते हैं, आपको इसके ऊपर कोई शिमर कलर लगाने की ज़रूरत नहीं है। बस ध्यान रखिएगा कि इसको ब्लेंड बहुत अच्छे से करना है आपको। अब चलेंगे नेक्स्ट कलर की तरफ। इसको अच्छे से ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी है। और ये कलर लगाने का मकसद ये था कि जो मेरा आई शेडो का फाइनल लुक आया वो थोड़ा सा ओम्ब्रो लुक में आए, तो वो ओम्ब्रो लुक में आएगा तो वो बहुत अच्छा लगेगा। और जो कॉर्नर्स हैं, कॉर्नर्स पर ना आई जो आउटर we होता है हमारा, वहाँ पर इसको थोड़ा सा डार्क रखना है और इनर कॉर्नर तक इस कलर को लगाना है। उसके बाद सेम पैलेट में से मैं ये कलर चूज़ कर रही हूँ, सी ग्रीन है ये कलर, और लेकिन इस कलर में ना शाइन है, शिमर है। और ये जो शिमर कलर होते हैं ना, ये ब्रश से नहीं लगते हैं अच्छे से, तो मैं इसको अपनी फिंगर्स की हेल्प से लगाऊंगी। मैं सेंटर से स्टार्ट कर रही हूँ और सेंटर तक ही पहले लगाऊंगी और धीरे धीरे आगे तक बढ़ूंगी, लेकिन इसको मैं आउटर we तक नहीं लेके जाऊंगी, नहीं तो जो ओम्ब्रो इफेक्ट मुझे चाहिए वो नहीं मिलेगा। देखिए साइड में मैंने कोई ब्लैक कलर नहीं लगाया है, लेकिन ये कलर लगाने के बाद वो ओम्ब्रो इफेक्ट आ रहा है तो वो थोड़ा अच्छा लग रहा है। आ, मतलब स्मोकी भी लगेगा और ओम्ब्रो भी लगेगा और फेस्टिव मेकअप भी हो जाएगा। तो इस तरीके से लगा लेना है और आंखें उभर के आएंगी अगर आप ऐसा कुछ आई शेडो लगाते हैं तो। और आपको ज़रूरी नहीं है यही आई शेडो पैलेट लेनी है, आप ये कलर वाला कोई भी आई शेडो पैलेट ले सकते हैं। हाँ, कलर को लगाने के बाद ब्रश से ब्लेंड कर रही हूँ मैं, लगाया मैंने फिंगर से है, देखिए कहाँ तक लगाया है मैंने, सिर्फ अपने आईलिड तक। उसके बाद से उसको ब्रश से अच्छे से ब्लेंड करूँगी। यहाँ मेरा ये आई शेडो मेकअप ख़त्म होता है और नेक्स्ट मैं चल रही हूँ आई लाइनर पे। तो मैंने आज स्टे क्विर्की का आई लाइनर यूज़ किया है, ये वाटर प्रूफ नहीं है लेकिन ये स्मज प्रूफ है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और ये भी काफ़ी अफोर्डेबल आता है।
तो इस लुक के साथ मुझे विंग आईलाइनर मैंने सोचा ज़्यादा अच्छा लगेगा, इसके लिए मैंने इसका इस्तेमाल किया है और विंग आईलाइनर ही क्रिएट किया है। मेरी आइज़ पर मुझे विंग आईलाइनर ज़्यादा अच्छा लगता है। और मेरे चैनल पर ट्यूटोरियल है जिसमें आप सीख सकते हैं कि विंग आईलाइनर कैसे लगा सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। तो अगर आपको नहीं आता है तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, बहुत इजी वे में मैंने बताया है उसमें। आईलाइनर लगाने के बाद मैं अपने काजल पर चलूँगी। आज मैंने इस्तेमाल किया है maybelline का काजल। ये काजल भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी देर तक रहता है ये। एंड ब्लैक कलर का काजल ही इस्तेमाल किया है मैंने। हाँ, एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि मैंने कोई भी ग्रीन कलर ये जो ऊपर अपने आईलिड पर लगाया है, लोअर लैश लाइन पर मैंने कुछ भी नहीं लगाया है, सिर्फ मैंने काजल लगाया है। उसके बाद फेस्टिव मेकअप है तो ब्लश तो बनता ही है भाई, गालों पे हल्का हल्का पिंकिश ग्लो तो चाहिए ही, तो मैं बहुत कम लगा रही हूँ, एकदम हल्का हल्का वेट एंड वाइल्ड का। उसके बाद मैं अपना हाइलाइटर लगा रही हूँ, आप कोई भी हाइलाइटर लगा सकते हैं। मैं जो मेरा फेवरेट हाइलाइटर है वही लगा रही हूँ, गॉश का, नोज़ पर, चीक्स पर, उसके बाद से मैं आईब्रो के नीचे भी लगाऊंगी, हाईलाइट करूँगी अच्छे से। एंड लिपस्टिक पे चलते हैं तो मैंने ये लिपस्टिक ब्लू हेवन की लगाई है, ये लिक्विड लिपस्टिक है और इस आई मेकअप के साथ ये रेड कलर की लिपस्टिक बहुत अच्छी लग रही थी मुझे। अगर आपको कोई कलर नहीं समझ में आ रहा हो तो आप ये रेड कलर की लिपस्टिक लगा सकते हैं। अगर आपको रेड कलर ना पसंद हो तो आप न्यूड लिपस्टिक पे जाइए। हाँ, आई मेकअप करते करते मैं आपको बताना भूल गई कि मैंने मस्कारा नहीं लगाया, भूल गई थी। लास्ट में मुझे मस्कारा याद आया। You know, बिंदी लगाते वक्त जब मैंने अपना आई लैशेज़ देखी तो मैंने सोचा यार क्या मिस कर दिया मैंने, कुछ अजीब सा लग रहा है, तो मैंने मस्कारा नहीं लगाया था। मस्कारा लगा रही हूँ मैं सबसे लास्ट में, आप लास्ट में मत जाइएगा, आप मत भूलिएगा, आप स्टार्ट में ही लगा लीजिएगा आई लाइनर और काजल के बाद में। तो अपर लैश लाइन पर और अपनी लोअर लैश लाइन पर भी मैं मस्कारा लगाऊंगी, आई लैशेज़ पर तो लगाऊंगी ही, ताकि मतलब आई लैशेज़ ना वॉल्यूम आ जाता है उसमें और थोड़ी कर्ल हो जाती हैं तो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। और आई शेडो जब हम लगाते हैं तो वो आई लैशेज़ के ऊपर आके लग जाता है, गिर जाता है, तो मस्कारा लगाने से वो भी क्लीन हो जाता है। तो ये है फाइनल लुक, आप देख लीजिए मस्कारा लगाने के बाद में कितना प्यारा, और लिपस्टिक तो कितनी अच्छे से मतलब अच्छी लग रही है इस लुक के ऊपर। आप कोई और लिपस्टिक भी लगा सकते हैं। ये ब्लू हेवन की आती है, हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आती है और ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग है। लेकिन ये जो लिपस्टिक है ना, ये लिप्स को थोड़ा ड्राई कर देती है। आपको ये ज़रूरी नहीं है आपको यही परचेज़ करनी है, आप कोई और लिपस्टिक भी लगा सकते हैं। मैंने फेस्टिव लिपस्टिक की वीडियो शेयर की है, आप उसमें से कोई भी लिपस्टिक चूज़ कर सकते हैं। मुझे रेड कलर इस लुक के साथ ज़्यादा अच्छी लग रही थी, इसके लिए मैंने ये कलर अप्लाई किया है। एंड ये फाइनल लुक कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। मेरे चैनल पर और भी फेस्टिव मेकअप हैं बहुत सारे, और आगे भी वीडियोज़ आने वाली हैं और भी आने वाली हैं, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को दोस्तों पूरा देखा कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि वीडियो आपको कैसी लगी है। और कोई और कलर चाहते हो तो वो भी आप मुझे बता सकते हो। मेरा डांस करने का मन कर रहा था, इसके लिए मैं सिर हिला रही थी। और हेयर स्टाइल में मैंने कुछ नहीं किया है, सिंपल अपने बाल ओपन रखे हैं। आपको अगर कोई हेयर स्टाइल आता हो तो आप अपना कर सकते हैं।
ठीक है, आपकी मर्ज़ी है, लेकिन हाइलाइटर अच्छे से लगाइएगा ताकि आपका जो चेहरा है वो चमकता हुआ दिखे, क्योंकि ये जो I look है इसके साथ ना थोड़ा सा चमक ज़रूरी है, थोड़ी ज़्यादा चमक चाहिए, तब आपकी आंखें भी उभरी हुई लगेंगी और चेहरा भी थोड़ा सा उभरा हुआ अच्छा लगेगा। तो I hope आपको ये मेकअप लुक पसंद आया होगा। आया है तो प्लीज़ वीडियो को क्या करना है आपको पता है, लाइक कर दीजिए पसंद आ गया है तो, और शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।